हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, lab assistant भर्ती प्रतियोगी परीक्षा के लिए जुड़ा हुआ हूं और आप सभी लोगों को हमारे द्वारा फिजिक्स की क्लासेस कंप्लीटली available करवाई जा रही है। आप सभी लोगों को बता दूं, 2018 lab assistant भर्ती प्रतियोगी परीक्षा में मैं खुद भी सिलेक्टेड हूं, साथ ही साथ मेरे कई दोस्त जो है मेरे से फिजिक्स पढ़ के सिलेक्ट हुए थे। उसके बाद 2021 में भी हमारे कई स्टूडेंट सिलेक्ट हुए। जैसा कि आप लोगों ने हमारे यूट्यूब पर या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल पर जो है मैसेजेस और उनकी वीडियोस को देखा होगा। अब हम आज इस वीडियो के अंदर कुछ बात करने वाले हैं, क्योंकि जैसे जैसे इस वैकेंसी का पता चला गया, चाहे तो बारहवीं पास है तो हर कोई इसके बारे में कुछ ना कुछ बताया जा रहा है, लेकिन मैं आप लोगों को कुछ ऐसे तथ्य बताने वाला हूं जिससे आपको अगर वो फैक्ट पता है, उन चीजों के बारे में पता है, तो ही आप अच्छे से डिसीजन ले पाएंगे और अपना फर्स्ट Attempt में सिलेक्शन करवा पाएंगे। अदरवाइज हो सकता है कि आप अपना अमूल्य समय जो दे रहे हैं इस तैयारी को, उसके अंदर आप कुछ गलत फहमियों की वजह से पीछे रह जाए। तो आप आज जो है जो भी चीजें यहां पर बताई जाए इस वीडियो के अंदर उसको नोट डाउन कर लेना और फर्स्ट Attempt में कैसे लेना है सिलेक्शन ये मैं आपको प्रॉपर तरीके से एकदम यहां पर बताने वाला हूं। कौन कौन सी गलतियां नहीं करनी है सबसे पहले तो वो बताऊंगा, ठीक है ना, क्योंकि अभी जो है नया जो छात्र आएगा इस फील्ड के अंदर, हो सकता है कि जो पहले से तैयारी कर रहे हो, जिन्होंने 21 में करी हो, 18 में करी हो, वो तो विद्यार्थी अब सचेत है, उनको तो पता है कि कहां जाना है और कहां नहीं जाना है। लेकिन जो विद्यार्थी जो है अभी नया नया है उसको यही नहीं पता है क्या करना है क्या नहीं करना है, और वो यहां पर गलती कर बैठता है। देखिए, सबसे पहले तो सबसे पहले आप इस वीडियो को ध्यान से सुनेंगे, अच्छे से समझेंगे मैं क्या बोल रहा हूं। ऐसा नहीं कि आप जो है ना पूरे ही मतलब वीडियो देखा नहीं उससे पहले कमेंट चालू कर दो या कुछ भी, भाई पहले सुन लो पूरा। सबसे पहला और पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इस भर्ती के सिलेबस को समझो, यानी कि जो पाठ्यक्रम है इस भर्ती का, उस पाठ्यक्रम को आप समझिए। उस पाठ्यक्रम को जब आप समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि फिजिक्स के 10 टॉपिक है, केमिस्ट्री के भी 10 टॉपिक है और बायोलॉजी के यानी कि जीव विज्ञान के 16 टॉपिक है। और ये जो 10, 10 और 16 टॉपिक है, ये सभी टॉपिक्स आपके एनसीईआरटी में दे रखे हैं, ठीक है। उसके बाद में मेरे द्वारा आप लोगों के लिए जो है पीवाईक्यू एनालिसिस करवाया जा रहा है यूट्यूब के ऊपर, जिसके अंदर पहला फिजिक्स का टॉपिक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स करवा दिया गया है। केमिस्ट्री के लिए वीडियोस पहले वाली जो हमारी अपलोडेड है वो आप देख सकते हैं। अब पीवाईक्यू को सर ऐसे क्यों जोड़ा, क्योंकि पहले आपको क्या करना है, एनसीईआरटी पढ़नी है, उसके बाद में जो पीवाईक्यूज है उनका एनालिसिस करना है।
अब गलती क्या करता है विद्यार्थी, वो सीधे ही क्या कर रहा है, जो कोचिंग अपना ज्यादा एडवर्टाइजमेंट कर रही है या जो ज्यादा ही इसके ऊपर बढ़िया लगातार लगातार आपको जो है अट्रैक्ट करवाया जा रहा है, तो आप वहां जाकर के बढ़िया जो है ना पढ़ रहे हैं। आपको पता ही नहीं है कि सिलेबस क्या है, आपको यही नहीं पता है कि एनसीईआरटी में उस चीज के बारे में क्या दे रखा है, किस लेवल के क्वेश्चन दे रखे हैं, और हम बस पढ़े जा रहे हैं पागलों की तरह, और फिर जो है पीछे रह गए थे, वैसे आप भी रह जाओगे, फिर बाद में पछताने से क्या होगा। कई विद्यार्थियों के बाद में हमारे पास मैसेज आते हैं कि सर हमारे जो है ये हो गया, अब हम क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं बाद में। इसलिए सबसे पहले किसी भी कोचिंग को ज्वाइन करने से पहले ये सेल्फ जो है थोड़ा सा क्या करो, वर्क करो। और वो वर्क ये है कि पहले सिलेबस निकालो, फिर आप पेपर देखो पिछले 16, 18 और 21 के, ठीक है, 2016 के, 2018 का और 2021 का। फिर इसके बाद में देखो इसके अंदर 2016 और 18 वाली भर्ती, इन भर्ती के लिए किसने आपको पढ़ा रखा है। क्यों? क्योंकि 21 के अंदर तो क्या हुआ था कि बहुत ही बढ़िया जो है ना धमाल मच गया था। मैं ये कह रहा हूं भाई जो सबसे पहले पढ़ाता था उसकी वीडियो देखो, पता चल जाएगा। 2016 और 18 में बहुत कम लोग थे जो पढ़ा रहे थे। क्यों? क्योंकि उस टाइम लगता था कि यार इसको कैसे पढ़ाएंगे, और फिर क्या करा, जनरल साइंस ही पढ़ाओ, बोले बच्चों को कहां पता चल रहा है। कई लोगों को हमने देखा है जो जनरल साइंस पढ़ा रहे हैं। तो भाई थोड़ा सा यहां पर सबसे पहले ये गलती हो जाती है, इससे बचिएगा। दूसरी चीज हमें क्या ध्यान रखनी है, तो आप जब ये पेपर्स का एनालाइज करेंगे 16 और 18 और 21 का, तो आपको पता चलेगा कि हाँ क्या लेवल है। इसके बाद में दूसरा, आप कहीं भी एडमिशन ले रहे हैं तो उससे पहले ये देखें कि जो पढ़ा रहा है क्या वो खुद जो है इस प्रकार का आईआईटी का या नीट का या lab assistant सेकंड ग्रेड इस लेवल के कोई एग्जाम दिए भी है या नहीं। समझ में आई बात? ऐसा नहीं हो कि केवल और केवल यही भर्ती पकड़ ली है ना तो आप जो है धोखे में जा सकते हैं। जनरल साइंस अगर कोई पढ़ाता है तो आप उससे बचिए, आप वहां पर सिलेबस देखिए अपना पहले। दूसरी बात, इसके अंदर हमें न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करनी होगी। क्या? न्यूमेरिकल प्रैक्टिस, ये भैया बहुत बड़ी समस्या है। अभी आपने देखा होगा हमारे द्वारा यूट्यूब के ऊपर दो लाइव क्लासेस ली हमने, और दोनों लाइव क्लासेस के अंदर आपको जो है कौन से क्वेश्चंस करवाए थे, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस करवाए थे। किसके? इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के। उसके अंदर कई विद्यार्थियों की हालत खराब हो गई। क्यों? क्योंकि वो न्यूमेरिकल तो सीख ही नहीं रहा है, न्यूमेरिकल सॉल्व कैसे करने हैं वो उसको पता ही नहीं है। वो क्या कर रहा है, केवल थ्योरी पढ़ रहा है, थ्योरी के क्वेश्चन नहीं आएंगे। न्यूमेरिकल्स अगर देखने हैं कि कैसे पूछते हैं तो 2016 और 18 का पेपर उठाओ, 21 में तो फिर भी लो लेवल आया था, ठीक है। इसलिए न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करिए, चाहे फिजिक्स हो चाहे केमिस्ट्री हो। बायोलॉजी के अंदर भी, जैसे जूलॉजी में मेंडल वाला जो टॉपिक है उसके अंदर क्वेश्चन आपसे जो है अनुमानित क्वेश्चन, काल्पनिक क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि अगर ऐसा होता तो बताइए जो है क्या होता, क्या रिजल्ट आते, कितने गैमेट्स बनते, तो आपको वो चीजें पता होनी चाहिए।
इसके बाद में हम जो है अभी से ही जल्दबाजी में जो है कुछ भी लिख नहीं रहे और बस पढ़ते जा रहे पढ़ते जा रहे। नहीं भाई, सबसे पहले अभी भी आपके पास बहुत समय है, आपको नोट्स बनाने ही पड़ेंगे, नोट्स आपको बनाने ही पड़ेंगे। इसके अलावा अगर आपको जो है कोई कह रहा है भैया हमारे तो इतना रिजल्ट था, वो था, वो था, तो आप जो है प्रीवियस ईयर की क्लासेस देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि कहां पर क्या था। भाई प्रीवियस ईयर की क्लासें ही अपलोड नहीं है लोगों के आधों के, तो यूं ही हम भी ये करते थे, तो इससे थोड़ा बचो। मैं सिर्फ इसलिए बता रहा हूं क्योंकि बार बार विद्यार्थियों के मैसेज आ रहे हैं, वो वहां ज्वाइन किया था सर, वहां ऐसे हो गया, वहां ऐसे हो गया। तो भाई क्यों, हमारी कोई गलती नहीं है, पहले ही बता रहे हैं, हम तो आगाह कर रहे हैं आपको, थोड़ा सा ध्यान रखो। हम ये नहीं करेंगे हम ही सबसे बेस्ट है, बहुत सारे अच्छे टीचर्स हैं, दो चार और भी अच्छे लोग काम कर रहे हैं, लेकिन फालतू में जहां आप फंस रहे हो ना वो आपकी गलती है, फिर हमारी कोई गलती नहीं है। इसके बाद में आपको जब न्यूमेरिकल प्रैक्टिस हो जाए, नोट्स आपके प्रिपेयर हो जाए, बाद में आपको फॉर्मूले, क्या फॉर्मूलाज जो है रट्टा मारने ही पड़ेंगे, चाहे केमिस्ट्री हो चाहे फिजिक्स हो। फिर जब आपका ये हो जाए उसके बाद अब हमारे दिमाग में आता है न्यूमेरिकल प्रैक्टिस कहां से करें। न्यूमेरिकल प्रैक्टिस आपको जो है नीट और आईआईटी जेईई मेंस, एडवांस नहीं, मेंस लेवल तक के क्वेश्चंस जो है आपको लगे कि आपके पाठ्यक्रम के अनुसार है, वो आप सॉल्व करने का प्रयास करिए, क्योंकि वहीं से जो है डायरेक्ट सीधे सीधे क्वेश्चन पूछे हैं। नीट पर तो आप ज्यादा ही फोकस करें, है ना, बायो में। और आप पेपर उठाकर तो देखिए, हम क्या करते हैं प्रीवियस ईयर कहते हैं 2021 का उठा लेते हैं और खुश हो जाते हैं। क्यों भाई, 2021 में ही भर्ती हुई है क्या? 2016-18 के भी दो पेपर है, वो भी तो उठाकर देखो, फिर पता चलेगा कि हाँ क्या क्वेश्चन पूछे थे, क्या लेवल आता था उसका। 16 में तो अच्छा लेवल था, मतलब एक एवरेज जो है lab assistant का अभी जो 21 में आया उससे तो काफी ऊपर उठा हुआ लेवल था उसका। ठीक है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। और थ्योरी केवल रटने से काम नहीं चलेगा, बता ही दिया है। अब सर हम क्या कर सकते हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया है, सबसे पहले एनसीईआरटी को एक बार तो थ्योरेटिकल पढ़ो, फिर पीवाईक्यूज को उसके एनालाइज करो, उसके बाद में जो है आपको लगे कि हमें जो है कोचिंग से पढ़ना पड़ेगा तो आप फिजिक्स के लिए हमारे ऐप पर कोर्स available है, बढ़िया 99 रुपए में, केवल कितने में, पूरा फिजिक्स जिसमें पीवाईक्यूज करवाए जाएंगे, न्यूमेरिकल्स करवाए जाएंगे, टेस्ट सीरीज वगैरह सब केवल और केवल 99 रुपीज में। जहां आपको जो है चार चार हजार पांच पांच हजार में कोर्स बेचा जा रहा है ना, वहां ये 99 में ही करवा रहे हैं हम। अब आपकी इच्छा है, आप देख ही रहे होंगे मुकेश पांचोली सर को भी, वो 99 में सुविधा उपलब्ध करवा रहे हैं और सिलेक्शन हो ही रहे हैं। तो पढ़ने वाले विद्यार्थी के लिए ज्यादा सुविधाओं की जरूरत नहीं है, या ज्यादा जो है ना वो हल्ला मचाने की जरूरत नहीं है, उसको पढ़ना है तो पढ़ेगा। अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो में डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लेना। अदरवाइज आपका और कोई डाउट है तो आप seven zero seven three one five three nine three seven पर बात कर सकते हैं। ठीक है, चलिए।
अब जो है इसके अलावा अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप जरूर हमसे कमेंट करके बता दिया करें। क्लियर? इसके अलावा अगर आपको जो है बताऊं मैं तो ये ध्यान रखें कि बायोलॉजी वाला जो पोर्शन है ना, इस बायोलॉजी वाले पोर्शन के अंदर आप एनसीईआरटी जब पढ़ें तो अगर आप कोशिश करेंगे तो आपके आसपास कोई ना कोई जो है ऐसा विद्यार्थी रहता ही होगा जो नीट वगैरह की तैयारी कर रहा हो, तो उसके पास में जो है आपके किसी कोचिंग के मॉड्यूल्स हो सकते हैं, या फिर उसके पास में एनसीईआरटी ऑन फिगर टिप्स ऐसी बुक आती है, है ना, वो बुक आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि वो एनसीईआरटी के अंदर तो बहुत सारी चीजें जो है सफिशिएंट दे रखी है, लेकिन अगर आप कोशिश करेंगे तो उसमें जो है ना एक डीप लेवल पर जाकर पढ़ेंगे तो आपको बेनिफिट होगा। समझ में आ गई बात? फिजिक्स केमिस्ट्री के 10-10 जो टॉपिक्स है उसके अंदर फिजिक्स की क्लासेस ऑलरेडी चालू है। पहला टॉपिक बहुत जल्दी समाप्त होने वाला है, तो जल्दी ही आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। केवल 99 रुपीज का बैच है, अभी ऑफर प्राइस के अंदर है, ठीक है, क्योंकि 151 का है अदरवाइज फिर मतलब आपको साठ रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, फिर कहना मत, ठीक है। चलिए, तो जो चीजें आपको यहाँ पर बताई गई है उन चीजों का ध्यान रखिएगा थोड़ा सा और प्रैक्टिस ज्यादा करिएगा तो निश्चित रूप से ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा, कहीं भी अटकेंगे नहीं। एक केमिस्ट्री के अंदर आपको एक्सेप्शंस वगैरह जो होते हैं उन पर भी आपको ध्यान देना है, यानी जो अपवाद होते हैं उन अपवादों से संबंधित क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं, तो जो अपवाद हैं उन पर थोड़ा सा आप फोकस करिएगा। इसके अलावा जो अभिक्रियाएं हैं जैसे कि केमिकल काइनेटिक्स वगैरह की या इक्विलिब्रियम जो आपके हैं उसके अंदर बहुत अच्छे से पढ़िएगा, बफर वगैरह की कंडीशंस वगैरह वहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। हम गलती यही करते हैं कि हम केवल थ्योरी पढ़ते रहते हैं या फिर जो है केवल और केवल जो पढ़ा दिया बस वही, नहीं भैया, उससे काम नहीं चलेगा, आपको एक्स्ट्रा एफर्ट्स मारने ही पड़ेंगे, क्योंकि ये भर्ती सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड टाइप की है और फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड के अंदर केवल और केवल किसी कोचिंग से सिलेक्शन नहीं होता है, वहां आपको खुद को भी पढ़कर जाना पड़ेगा ही। समझ में आई बात? इसके अलावा जो विद्यार्थी इसके अंदर जैसे मैथ्स का है तो वो क्या करता है, पूरी सब्जेक्ट बायो को छोड़ने की सोचता है। पूरी सब्जेक्ट बायो छोड़ने से काम नहीं चलेगा क्योंकि कट ऑफ लगातार बढ़ती जा रही है, तो आपको तीनों सब्जेक्ट पर फोकस तो करना ही पड़ेगा। हाँ, ये आप जरूर कर सकते हैं कि बायोलॉजी के अंदर जो है आप क्या करिए, मैंने जैसा कि बार बार बताया है कि अगर आप नॉन मैथ से है यानी आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं तब तो आप बायोलॉजी ज्यादा तैयार करिए, केमिस्ट्री ज्यादा तैयार करिए और फिजिक्स के अंदर जो टॉपिक आपको अच्छे लगते हो चार पांच तैयार कर लीजिए। अगर आप मैथ से हैं तो बायो के अंदर आप क्या करिए, जूलॉजी वाला पोर्शन जो है ना उसको तैयार करो पहले। बॉटनी को आप बाद में तैयार करोगे तो भी चलेगा, यानी कम तैयार करोगे तो भी। जूलॉजी का जो पोर्शन है वो आपके छियासठ में से तैंतीस नंबर के आसपास आएगा, बत्तीस तैंतीस नंबर। तो बत्तीस तैंतीस नंबर अगर आपके आ जाते हैं बायो में और फिर फिजिक्स केमिस्ट्री में आप कोशिश करिए कि अच्छे मार्क्स आ जाएं तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। एक ये साइंस की भर्ती है तो हमारे दिमाग में गलत ख्वाब होता है कि हम जीके छोड़ दे क्या? भैया जीके बिल्कुल नहीं छोड़ना है, क्योंकि जीके भी आपका 200 नंबर का है। तो चाहे आप जीके का क्वेश्चन सॉल्व करके आओ, चाहे आपके साइंस का, नंबर तो उतने ही मिलेंगे। इसलिए जीके के अंदर भी जो है आप तैयारी जरूर करें। बायो वाला विद्यार्थी तो मेरी माने तो वो बायोलॉजी, केमिस्ट्री और जीके पर ज्यादा से ज्यादा फोकस करें। केमिस्ट्री के अंदर जो सॉरी फिजिक्स के अंदर उसको जो भी उचित टॉपिक लगे वो कर सकता है। मैथ वाला भी यही कर सकता है, वो फिजिक्स केमिस्ट्री अच्छी कर ले, बायोलॉजी के अंदर जो है दो चार टॉपिक अच्छे से कर ले और फिर जीके वाले पोर्शन को स्ट्रॉन्ग कर ले, तो इजीली उसका सिलेक्शन हो जाएगा। मैं खुद भी मैथ्स का स्टूडेंट हूँ, लेकिन मैंने भी बायोलॉजी के अंदर मेंडल वाला टॉपिक है, बायोटेक्नोलॉजी वाला टॉपिक है, जो बहुत आसान आसान टॉपिक्स है उनको तैयार करे थे और फिर जीके पे अच्छा पकड़ बना ली तो हो जाएगा सिलेक्शन। ठीक है, जीके में भी आराम से आपको जो है राजस्थान का जीके जो है उस पर ज्यादा फोकस करना है। फिर इंडिया और वर्ल्ड में मैंने आपको बता दिया है कि आप उसकी थ्योरी पढ़ने जाएंगे तो बहुत ज्यादा है, उतना पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप केवल और केवल सेकेंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड और इसके अलावा जो अन्य पेपर हुए जहां पर इंडिया जीके पूछा गया हो वो क्वेश्चंस कर लीजिए, उन्हीं क्वेश्चंस के आसपास उनकी व्याख्या वगैरह पढ़ लीजिए, वहीं से आपके क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे अगर मिलने होंगे तो। और नहीं मिलने होंगे तो आप कितना ही पढ़ के जाओ, ऐसी ऐसी चीजें पूछ लीजिए आपको पता ही नहीं होगी, फिर क्या करोगे। तो उसके लिए यूपीएससी लेवल की इंडिया जीके पढ़ के जाओगे, वो फिर इतना टाइम कहाँ है, इतना टाइम होता तो आप यूपीएससी क्वालिफाई करते, क्यों lab Assistant की तैयारी करते। समझ में आई बात? तो ये जो ओवर कॉन्फिडेंस होता है हमारा कि हम ये भी कर लेंगे वो भी कर लेंगे, साइकोलॉजी में पीएचडी करने चले जाते हैं, भैया नहीं करनी है। हमें केवल और केवल जो है बीएससीसी लेवल की साइकोलॉजी तैयार करनी है, थोड़ी थोड़ी सी। क्यों? क्योंकि आखिरकार क्या होता है कि Lab Assistant का प्रमोशन होता है ना, तब वो एज ए टीचर बन सकता है अगर उसके पास क्वालिफिकेशन है। तो सरकार ये चाहती है कि पहले से ही वो साइकोलॉजी पढ़कर आए, बाद में कैसे पढ़ाएंगे हम, इसलिए। ठीक है, चलिए, तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को कुछ चीजें जो समझाने का प्रयास किया है वो समझ गए होंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।